सर जब लोकसभा के चुनाव हुए थे उस समय पे बात की गई थी पापा ने किस तरीके से वार रुखवा दी जी सर आपका मैं अभार व्यक्त करना चाहूंगी सबसे पहले तुम्हें श्रिया यादव जी, तानिया सोनी जी और निविन डालविन जी के परिवार को अपनी समवेदनाय व्यक्त करना चाहूंगी जो उनके साथ हुआ मैं उमीद करती हूँ आने वाले समय में किसी बच्चे के साथ ना हो और वो बच्चा जो एक opportunity के को ढूंटे हुआ आता है उसके साथ तो कते ही ना हूँ सर मैंने जब यह अखबार आज पढ़ रही थी उसी front page पे 22 साल के युवा हैं हर्याना के रवी माउन उनके बार में भी पढ़ा वो front page पे ही है इसी अखबार के जिनकी मौत हो गई रश्या के वार में लड़ाई लड़ते लड़ते 22 साल के वो भी युवा हैं वो भी opportunity एक lack of opportunity जो देश में हो रही है जिसके चलते एक युवा को मजबूर होना पढ़ रहा है कि रश्या यूक्रेइन वार में भागीदारी लें और वहां पे अपनी जान गवा बैटे हैं हर्याना के हैं पूर मुख्यमंत्री यहां पे बैठे हैं उमीद थी कि हम सब उस पे भी चर्चा करेंगे कि जब हम 267 लाते हैं नीट पे 24 लाक जो बच्चे हैं उनके जो फ्यूचर हैं उनके बारे में उस पे भी चर्चा करें पर अच्छी शुरुआत है मैं उमीद करती हूं आने वाले समय में हम वो चर्चा करेंगे सब जब लोकसभा के चुनाव हुए थे उस समय पे बात की गए थी पापा ने किस तरीके से वाल रुखवा दी और जो युवा हैं वो वहां से यूक्रेन से इंडिया लाए गए वो बच्चे वापस तो आ गए इंडिया पर वहां पर उनको ये ब्रिज कोर्स नहीं दिया कि किस तरीके से वा अपनी MBBS की पढ़ाई पूरी कर सके इतना उनको मजबूर कर दिया कि वो वापस यूक्रेन गए अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के लिए और ये दूसरे यूवा हैं हर्याना कि अगर आप पढ़ेंगे उनके बारे में उनके परिवार ने अपनी लैंड बेच दी इस उमीद में कि वो जो लैंड का पैसा आएगा वो एजिन्ट को पे करेंगे और वो जाकर दूसरे देश में जाकर वो कमाई करेंगे पर उनको बर्गला कर उनको रस्या में उनकी आमी में डाल दिया गया ऐसे बहूत अंगिनत युवा हैं अंगिनत युवा जिनकी मौते हों गए हमें पता ही नहीं है उसी तरीके से, सर हमने बकाइदा हमारी सरकार ने इसरेल के साथ ऐसा ही एक साइन किया है, ट्रीटी साइन की है कि हमारे युवाओं के पास यहां पे रोजगार नहीं है तो जाए इस्रेल पे बॉर्डर पे जाकर लड़ाई लड़िये उनकी वार हम लड़ेंगे और हमारे बच्चे यहां पे शहीद होंगे हमें उसकी कोई परवा नहीं है इसका रूट कॉस एक ही है सर 9.2% अनेम्प्लॉइमेंट जो युवाओं उमीद करता है कि उनको आर्मी में भरती मिलेगी उनको अगनी वीर दे दिया जाता है जो युवाओं उमीद करता है उनको रोजगार मिलेंगे और साथी साथ ये कोचिंग सेंटर से लेकर ये पूरा एको सिस्टम जो हमारे युवाओं के सपनों को तार-तार कर रहा है चूर कर रहा है उस पे किसी तरीके का संग्यान लिया जाए और सक्ट से सक्ट कारवाई हो ये ना हो कि दस लोगों को आपने जेल में डाल दिया तीन महीने बाद बेल दे दी और फिर वर्क ऐस यूजूल चल रहा है तो इस पे गंभीर मैं मानती हूँ चर्चा होनी चाहिए और रेग्यूलेशन जो सब मांग कर रहे हैं ओस टेग्यूलेशन पे भी ध्यान देना चाहिए